Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर फाइव है ना, जो हम लोग पढ़ रहे थे haemopoietic system, इसका लेक्चर नंबर थर्ड है, जिसमें हम लोग ब्लड के यानी कि उसके कुछ पार्ट्स हैं, red blood cell, WBC, platelets. कहीं ना कहीं इसको हम लोग पढ़ चुके हैं। जब पहला ही लेक्चर किया था हमने, वहां पर इसके कैरेक्टरिस्टिक्स तो कहीं ना कहीं पढ़ ही लिए थे और थोड़े बहुत कुछ फंक्शन है, आओ उन्हें यहाँ पे फटाफट देख लें और फिनिश करें। तो बहुत ज्यादा टफ लेक्चर नहीं है ये, बहुत सिंपल सा लेक्चर है। ओके, तो क्या है ये कैरेक्टरिस्टिक्स। अब क्या है, ऑल्सो कॉल्ड एरिथ्रोसाइट, जो RBC है, जिसका फुल फॉर्म क्या है, रेड ब्लड कार्पसल्स लिखना बेटा, रेड ब्लड सेल मत लिखना, सेल भी चल जाता है बट रेड ब्लड कार्पसल्स है ना, वो ज्यादा बेटर है। सेल को अवॉइड करना, कार्पसल्स लिखना। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसको हम एरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। They are biconcave है ना, मैंने बताया चिपटे हुए होते हैं इस तरीके से, दोनों तरफ से एक आटे की लोई लो, बीच में पिचका दो, और शेप कैसा है, डिस्क शेप। और ये दोनों तुम्हारे वन मार्क्स क्वेश्चन ही बनते हैं। Able to readily squeeze through the capillary. अब ये स्क्वीज का मतलब क्या होता है, स्क्वीज थ्रू कैपिलरी। आ, देखो यहाँ पे शायद डायग्राम कोई मैंने दिया है स्क्वीज वाला, चलो I think आगे आएगा, व्हाइट ब्लड में देख लें। हाँ ये देखो होता क्या है, जैसे व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं, आ, अच्छा ये डायबिटीज, डायबिटीज होता है करके, ये अलग पार्ट आ गया। वहां से क्या होता है, स्क्वीज, स्क्वीज मतलब होता है पिचकना, ये डायबिटीज हो गया, ये अलग पार्ट आ गया। आगे चलते हैं हम लोग, ठीक है। तो क्या करते हैं, able to readily squeeze through capillary. Capillary से क्या कर सकते हैं, स्क्वीज, स्क्वीज मतलब होता है किसी को पिचका देना, पिचक करके कहीं निकलना। Lack nucleus very important, enucleate होते हैं, एंड माइटोकॉन्ड्रिया, इनके पास ना तो माइटो मतलब कोई भी सेल ऑर्गेनेल नहीं होती इनके पास, ना माइटोकॉन्ड्रिया ना न्यूक्लियस ना कुछ और, कुछ भी नहीं होता है। एवरेज वॉल्यूम, जिसे हम एमसीवी भी कहते हैं, मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम, यानी कि हम एक उठा लें तो उसका वॉल्यूम कितना होगा, नाइंटी से नाइंटी फाइव क्यूबिक माइक्रोमीटर, यानी कि हम यूं कह लें माइक्रोमीटर क्यूब, ठीक है ना। ओके, नॉर्मल मैन के अंदर आ, इतने मिलियन पल पर मिलीमीटर क्यूब होते हैं। अगर एक मिलीमीटर क्यूब में ब्लड ले लूं तो उसमें इतने पाए जाएंगे, वुमेन के अंदर इतने पाए जाएंगे, ये बात हमने पहले भी डिस्कस कर ली थी। साइज इसका सात से आठ माइक्रोमीटर का होता है। इसकी जिंदगी होती है एक सौ बीस दिन की होती है। Also contain enzyme carbonic anhydrase, इसका काम क्या रहेगा, सीओ टू ट्रांसपोर्ट में रहेगा, है ना। इसको हम लोग पहले लेक्चर में देख चुके हैं, सीओ टू ट्रांसपोर्ट में इसका काम रहेगा। It has a red colour because of protein haemoglobin, इसके अंदर एक प्रोटीन पाई जाती है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन का काम क्या होता है, ये ओ टू ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है।
ठीक है ना, ये क्या है, प्रोटीन होता है और इसी की वजह से इसका कलर लाल होता है। कंसंट्रेशन, कंसंट्रेट हीमोग्लोबिन, इसको एच, अच्छा हीमोग्लोबिन में एचजीबी या कई बार एचबी भी लिख देते हैं, ठीक है ना। Cell fluid 34 gram in each 100 millilitre of cell, लगभग 34 ग्राम होता है। अगर 100 मिलीलीटर हम लोग सेल ले लें तो उसमें हीमोग्लोबिन हमें कितना मिल जाएगा, 34 ग्राम मिल जाएगा। हेमेटोक्रिट, एक हेमेटोक्रिट वैल्यू होती है। हेमेटोक्रिट क्या होता है? हेमेटोक्रिट का मतलब क्या है यहां पर हमारे पास, कॉल बच्चों की लाती रहती है, ओके। हेमेटोक्रिट का मतलब क्या है? A haematocrit test measures the proportion of red blood cells in your blood. Haematocrit test एक टेस्ट होता है जिसमें हम लोग कितना प्रोपोर्शन है रेड ब्लड सेल का तुम्हारे ब्लड में, उसका एक रेशो निकालता है, ठीक है ना, that is called haematocrit test. तो मैन के लिए वैल्यू आती है 38 से 48.6%, ठीक है, और वुमेन के लिए वैल्यू रहती है 35.5 से लेकर 44.9% तक रहता है। क्वांटिटी ऑफ हीमोग्लोबिन मैन के अंदर रहेगा 15 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन पर 100 ml ऑफ सेल, 100 ml सेल ले लो तो उसमें 15 ग्राम निकलेगा, और वुमेन के अंदर 14 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन लगभग 100 ml ऑफ सेल। थोड़ा बहुत डाटा एक आध ग्राम का आगे पीछे हो जाता है कई कई बार अलग अलग जगह, अलग अलग बुक्स में, अलग अलग लैब, लैब टेस्टिंग में थोड़ा सा अलग अलग आता है, ठीक है, तो इसी के आसपास रहना है। Each gram of pure haemoglobin, अगर एक प्योर हीमोग्लोबिन ले ले एक ग्राम तो उसके अंदर 1.34 ml ऑफ ऑक्सीजन मिल जाएगी हम लोगों को। नॉर्मल मैन, ये नॉर्मल मैन का मतलब जिसको बीमारी नहीं है कोई भी, वो 20 ml ऑफ O2 पर 100 ml ऑफ ब्लड, अगर उसका 100 ml खून ले लूं तो उसमें हमें 20 ml O2 मिल जाएगी, और वुमेन के अंदर 100 ml के अंदर 19 ml O2 मिल जाएगी हमें। O2 की मात्रा कितनी रहती है। RBC डिस्ट्रॉयड इन स्प्लीन, जिसको ग्रेवयार्ड ऑफ RBC भी कहते हैं, और फॉर्म्ड इन बोन मैरो। तो काफी सारी बातें इसमें जो थी वो हमने कहीं ना कहीं पहले ही पढ़ रखी थी, तो यही इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है। कम से कम 10 से 12 पक्का याद कर लेना, ठीक है, जब क्वेश्चन आएगा तो 10 से 12 इसके लिख सको। इसी में से तुम्हारे वन मार्क्स क्वेश्चन भी बनेंगे, ध्यान रखना इस चीज का। फंक्शन की बात कर लें तो बड़ा ही सिंपल हमने फंक्शन देख लिया। टू ट्रांसपोर्ट हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन को ट्रांसपोर्ट कर रहा है। अब हीमोग्लोबिन किसको ट्रांसपोर्ट कर रहा है? ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट कर रहा है, ठीक है। इसके अंदर एक एंजाइम होता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज, जो कि CO2 को ट्रांसफर करने में हेल्प करता है, सेल से लंग्स की तरफ लेके जाता है। And water to form carbonic acid, it contain enzyme carbonic anhydrase, ठीक है ना। ये यानी कि हम कह सकते हैं कि जो ब्लड है एक एंजाइम की तरह बिहेव कर रहा है। क्यों बिहेव कर रहा है? क्योंकि इसके अंदर खुद एक एंजाइम पाया जाता है जो कि काम करता है। तो ये एंजाइम की तरह बिहेव करता है, catalyse the reversible reaction between carbon dioxide and carbonic acid. ये हम पढ़ेंगे CO2 का जब ट्रांसपोर्टेशन पढ़ेंगे वहां डिटेल में पढ़ेंगे। तो सिंपल सी बात समझे, ये O2 को ट्रांसफर कर रहा है, हीमोग्लोबिन को ट्रांसपोर्ट करता है, CO2 को ट्रांसपोर्ट करता है, and an and excellent acid base buffer, और ये एक बहुत ही अच्छा बफर होता है, ब्लड के पीएच को मेंटेन करके रखता है। तो ये फंक्शन तो मेरे ख्याल से ऊपर दो तो पता ही याद ही होंगे, ये पीएच वाला ये भी हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, कुछ खास नहीं है।
आगे आते हैं, डब्ल्यूबीसी की बात करें अगर हम लोग, ठीक है, तो डब्ल्यूबीसी की बात करें अगर, तो टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी दो होते हैं, ग्रैन्युलोसाइट्स, ए ग्रैन्युलोसाइट्स। फटाफट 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 कमेंट करें, ग्रैन्युलोसाइट्स के अंदर तीन कौन से हैं और ए के अंदर, एक ग्रैन्युलोसाइट्स के अंदर तीन कैसे कौन से होते हैं। याद आया पहला lecture? Good. White blood cells leucocytes भी कहा जाता है। इसके फंक्शन की बात करें तो mobile unit of body defence system, ये बॉडी का क्या होता है, डिफेंस सिस्टम होता है और ये मूव कर सकती है, मोबाइल यूनिट होती है, बॉडी के डिफेंस सिस्टम का मोबाइल यूनिट है। सीक्स एंड डिस्ट्रॉय, ढूंढती है और मारती है, ठीक है। फंक्शन क्या है? Okay, destroy invading, invading, invading का मतलब होता है जो आकर के अटैक कर रहा है। Destroy invading micro organism and destroy abnormal cells that is cancer. तो ढूंढती है और मारती है, किसको मार रही है, ढूंढ रही है जो ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर आ रहे हैं। यहां से लाइन हटा देंगे, थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है। जो इन्वेडिंग ऑर्गेनिज्म, अटैक करने वाले ऑर्गेनिज्म है, और जो कैंसर सेल है उनको मार रही है। Clean up cellular debris, debris का मतलब क्या होता है, मैंने बताया दो सेल मर गई है, टूट फूट गई है, वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी के लिए कूड़ा करकट है, उसको खा जाएंगे, फैगोसाइटोसिस करेंगे, that is assist in injury and repair. तो चोट फूट लग जाती है ना, सेल टूट फूट जाती है, तो वहां पर क्या करती है, असिस्ट करती है, हेल्प करती है रिपेयर करने के लिए। अब फैगोसाइटोसिस से क्या मतलब है, तो फैगोसाइटोसिस मैंने बताया किसी चीज को खा के निकल जाना, दैट इज कॉल्ड फैगोसाइटोसिस। एक सेल फैगोसाइटोसिस कैसे करता है, ये सेल है, इसके आगे कोई ये मान लो इसको खाना है, तो ये सेल फिर धीरे से क्या करेगा, इसको अंदर बुलाएगा, ठीक है। ये सेल ऐसे ऐसे करके एक अमीबा की तरह इसको अंदर बुला लेगा और खा के खत्म कर देता है फिर, ठीक है। तो phagocytosis, WBC function is phagocytosis. तो यहाँ पे इसको हम लोग देखो फंक्शन भी करते जा रहे हैं और कैरेक्टर भी इसके होते जा रहे हैं। फिलहाल अच्छा अभी तो फिलहाल क्या चल रहा है, इसका एक जनरल इंट्रोडक्शन चल रहा है जिसके अंदर हम लोग इसके बारे में जनरल बातें समझ रहे हैं और साथ साथ में इसके कुछ फंक्शन समझते चल रहे हैं हम लोग। Phagocytosis which means cellular ingestion, ingestion मतलब खा लेना, of the offending agent, offending मतलब जो हमको नुकसान पहुंचा सकते हैं। फैगोसाइट्स इज सिलेक्टिव, ये सिलेक्टिव होता है, हर किसी को फैगोसाइट नहीं करेगा, ठीक है। That is phagocytized and depends on, ठीक है ना। Phagocytes is selective of the material that is phagocytized, जिसको फैगोसाइटाइज होना है, जिसको खाया जाना है, वो सिलेक्टिव होना है। किस किस चीज पर डिपेंड करेगा, टिश्यू सरफेस स्ट्रक्चर, है ना। इनके पास केमिकली <coughs> सॉरी केमिकली ये लोग क्या करते हैं, कॉन्टेक्ट करते हैं। अच्छा ये तो हमारी बॉडी का ही है, इसको नहीं मारना है, अच्छा ये तो अच्छा कुछ, इसको नहीं मारना, अच्छा ये केमिकल कुछ अनजान है, खा डालो इसको। तो केमिकली वो लोग कॉन्टेक्ट करते हैं। प्रोटीन कोट होती है, सेल्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ऊपर प्रोटीन कोट होती है, इसको ये लोग पहचान लेते हैं कि ये हमारी बॉडी का है या नहीं है। डेवलपमेंट ऑफ एंटीबॉडीज, ये एंटीबॉडीज को ग्रो करती हैं, बढ़ाएंगी और जो अनवांटेड थिंग्स हैं उनको खा जाएंगी। This selection of phagocytosis called opsonization, ठीक है, इसको हम ऑप्सोनाइजेशन कहते हैं। थोड़ा सा डिटेल हो गया ये, नहीं भी याद रखोगे तो भी चलेगा, ये जनरल बातें हो गई। अब आते हैं अपनी मेन हेडिंग पर, characteristics and function एक साथ चलेंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स और फंक्शन एक साथ चलेंगे, ठीक है ना। तो ये कुछ जनरल बातें होंगी डब्ल्यूबीसी के बारे में कि डब्ल्यूबीसी होते क्या है, ग्रेनुलोसाइट, एग्रेनुलोसाइट्स, ठीक है। थोड़ा सा रिकैप दिया यहाँ पर कि पीछे हमने क्या पढ़ा है। अब व्हाइट ब्लड सेल, इसके फंक्शन की बात कर लें, कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर लें, तो white blood cells enter the tissue space by diapedesis. अब देखो ये आ गया डायपिडेसिस। होता क्या है, ये हमारी ब्लड कैपिलरी है, इसके अंदर डब्ल्यूबीसी है, हमारे टिश्यूज में जो, अ, कैपिलरी के बाहर है वहां पर अगर इंफेक्शन हो रहा है तो ये क्या करती हैं, इस तरीके से ज-, थोड़ा सा सुकड़ेंगी और सुकड़ करके बाहर आ जाती हैं और टिश्यू वाली जगह पे चली जाती हैं। ये ल्यूकोसाइट है, इसी को हम लोग कहते हैं डायापिडेसिस, ठीक है ना। इसका सुकड़ करके वहां से बाहर निकल आना, दैट इज कॉल्ड डायापिडेसिस। तो ये white blood cells enter the tissue spaces by diapedesis, ठीक है। Neutrophils and monocytes can squeeze through the pores, जो छेद होते हैं बहुत छोटे छोटे, वहां से स्क्वीज होकर निकल जाते हैं पिचक करके, pores of the blood capillaries by diapedesis. उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डायपिडेसिस। सीधी सी बात है, एक छोटा छेद है उसके अंदर से पिचक करके निकल जाना, ठीक है ना। तो हम लोग कहेंगे कि मैंने उसको सुकोड़ा और खींच लिया बाहर, उस प्रोसेस को नाम क्या दे दिया गया है, डायापिडेसिस। क्यों बार बार कह रहा हूं, क्योंकि ये तुम्हारे लिए एक वन मार्क्स क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। White blood cell move through tissue space by amoeboid motion. जो टिश्यू के बीच में स्पेस होता है, जैसे अमीबा होता है ना, अमीबा को चलते हुए देखा है, अमीबा गोल होता है, जैसे चलना होगा तो ये अपने इस तरह से हाथ सेल निकाल लेगा, फिर और अपने इस टाइप से सेल निकाल लेगा, मतलब आगे आगे अपने जैसे ऐसे ना कि कोई जैसे पानी को देखता है रेंगते हुए जाता है पानी, उस तरह से ये रेंगते हुए जाता है। तो जो अमीबा का मोशन होता है ठीक उसी तरीके से मोशन करता हुआ ये टिश्यू स्पेस में घुस सकता है अंदर। तो ऐसा होगा तो मूव नहीं करेगा। अब इसने अपने हाथ पैर निकाल लिया ये आगे आगे बढ़ने के लिए, तो कैसा मोशन करता है ये, अमीबॉइड मोशन। अब देखो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में काउंट कर सकते हो, डायरेक्ट लिख सकते हो। Characteristics, it, uh, move by diapedesis, it do amoeboid motion, दो कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए यहां पर। White blood cells are attracted to inflamed tissue by chemotaxis, it is attracted to inflamed tissues या it attracted to inflammatory spaces by chemotaxis. Chemo मतलब केमिकल, इसका केमिकल नेचर ऐसा है कि जहां पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है वहां ऑटोमेटिक अट्रैक्ट होगा। अच्छा यहां आग लगी है, आग लगी नहीं मतलब यहां दिक्कत आ गई, चलो वहां चलो, तो वहां से कुछ केमिकल कॉन्वर्सेशन होता है और ये उस तरफ बढ़ जाता है उसको ठीक करने के लिए। तो यहां पे कुछ बातें, ठीक है, ये सब बातें हमने कर ली, आगे आते हैं। अब देखो यहां समझते हैं बात को थोड़ा सा, थोड़ा सा और डिटेल में देखें कैसे काम कर रहा है ये। ये देखो हमने स्प्लिंटर पंक्चर एपिडर्मिस, हमने इसको पंक्चर किया, ये एपिडर्मिस है और नीचे ये क्या आ गया अपने पास, डर्मिस। दो लेयर होती हैं। Bacteria are introduced into the dermis, bacteria को हम लोगों ने यहां पर इंट्रोड्यूस करवा दिया। अब देखो यहां पर क्या है, ये ब्लड कैपिलरी थी, ये पंक्चर हो गई यहां पर। अब बैक्टीरिया ग्रीन ग्रीन वाले हैं, ये मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब बैक्टीरिया के मल्टीप्लाई होने से देखो क्या हो रहा है, न्यूट्रोफिल्स एक दो तीन, चौथा क्या है, इंजर्ड सेल रिलीज हिस्टामिन, जो सेल इंजर्ड हो गए हैं ये सेल क्या कर गए हैं, कैपिलरी के आसपास टूट फूट गए हैं, ये अपने अंदर से हिस्टामिन रिलीज करेंगे जिससे कि ब्लड वेसल डायलेट हो जाएगी, फैल जाएगी, ठीक है। उसके फैलने से होगा क्या, neutrophils move through blood vessels wall and migrate towards the bacteria. अब कोई चीज ऐसी थी वो फैल गई है तो बीच में स्पेस हो गया, उन स्पेस से न्यूट्रोफिल निकल निकल के, देख रहे हो ये, ये न्यूट्रोफिल्स है ना, ये तीन तीन लोब बने हुए, ये निकल निकल के बाहर आ गए, ठीक है। अब ये निकल के बाहर आ गए, neutrophil destroy bacteria by phagocytosis. अब ये निगल रहे हैं इसको, ठीक है, देख रहे हो ये ग्रीन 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 ग्रीन, ये बैक्टीरिया को निगलना स्टार्ट कर दिया और ये बैक्टीरिया को खाना स्टार्ट कर दिया है। तो कुछ इस तरीके से प्रोसेस होती है, स्टेप बाय स्टेप होता है। बैक्टीरिया मल्टीप्लाई कर रहा है, सेल इंजर्ड हो रहे हैं, हिस्टामिन, हिस्टामिन डायलेट कर देगा, कोई चीज ऐसी थी डायलेट होकर फैल गई, स्पेस बन गया, न्यूट्रोफिल बाहर निकल आया, बाहर निकल करके उसने बैक्टीरिया को खाना शुरू कर दिया। अब और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देख लें, द अडल्ट ह्यूमन के अंदर 7000 डब्ल्यूबीसी होते हैं पर एमएल, ठीक है ना। हम लोगों ने वहां पे क्या देखा था, 7000 से लेकर के 3500 प्लस माइनस थे, in comparison with 5 million red blood cell. Red blood cell कितने होते हैं, 5 मिलियन, बट ये कितने हैं, केवल 7000 ही हैं। The normal percentages of different types are, अगर सबके परसेंटेज की बात करूं मैं, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर, अब ये बात क्लियर होगी, पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर का मतलब कई सारे लोब होते हैं। देखो यहाँ पे फिर बता दूं मैं, ये एक लोब है, ये एक लोब है, ये एक लोब है, ठीक है ना, ये एक लोब है, ये एक लोब है, ये एक लोब है, ये एक लोब है, कई सारे लोब होते हैं। तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, polymorphic nucleo. Polymorphic nuclear, neutrophil, eosinophil, basophil, ये लगभग हम पहले ही पढ़ चुके हैं, मतलब 54 से 62% है, ठीक है, एक सौ दो परसेंट, तीन परसेंट होता है, या एक दो से तीन परसेंट, या पॉइंट फोर से या पॉइंट फाइव से वन परसेंट। ये मीन वैल्यू लिखी हुई है इनकी, कैसी वैल्यू लिखी हुई है, मीन वैल्यू, बीच की वैल्यू। मीन वैल्यू कैसी होती है, बीच की वैल्यू, एवरेज वैल्यू लिखी हुई है ये, और ये इनकी रेंज लिखी हुई है। मोनोसाइट्स 3 से 8% होते हैं, मीन वैल्यू निकालोगे तो 5.3 आ जाएगा। लिम्फोसाइट लगभग 25 से 35% होते हैं, मीन वैल्यू निकालोगे तो 30% आ जाएगा। क्लियर है। अब इसकी परसेंटेज की बातें हो गई यहां पर, तो कहीं ना कहीं कैरेक्टरिस्टिक्स चल रही है यहां पर। ये the life of the granulocytes normally 4 to 8 hour, RBC की 120 दिन थी, circulating in the blood and another 4 to 5 days in tissues. जब ब्लड में सर्कुलेट कर रहे हैं 4 से 8 घंटे, और जब टिश्यू में चले जाएंगे तो पांच से चार से 5 दिन। तो मोनोसाइट शॉर्ट ट्रांजिट टाइम, इसका ट्रांजिट टाइम बहुत छोटा होता है, 10 to 20 hour in the blood, blood में 10 से 20 घंटे रहता है, before wandering through the capillaries membrane into the tissue, ठीक है ना। तो ये काफी कम समय के लिए रहता है ये, आ, क्या बोल दिया ये, short 10 to 20 hour in blood before wandering through the capillaries membrane into, ठीक है। टिश्यू में जाने से पहले 10 से 20 घंटे ब्लड में रह रहा है ये। Once the tissue they once in the tissue, जब ये टिश्यू में पहुंच गए monocyte, once in the tissue they swell, ये फूल जाते हैं to much larger size and become tissue macrophages, और ये किसमें बदल जाते हैं, मैक्रोफेजेस में। ध्यान रखना, मोनोसाइट किसमें बदलते हैं, मैक्रोफेजेस में। मोनोसाइट किसमें बदल रहे हैं, मैक्रोफेजेस में। And in this form can live for month, और अब ये महीनों तक रह सकता है।
Percentage and function of different types of WBCR. Percentage of function की अगर मैं बात करूं अलग अलग की, फिर से एक बार परसेंटेज का जिक्र आ गया, थोड़ा डबल हो गया है, कोई बात नहीं। परसेंटेज हमने ऊपर देख ही ली है, अब फंक्शन साथ साथ देखते चलते हैं, ठीक है ना। मोस्ट अबंडेंट, ये ध्यान रखेंगे, सबसे ज्यादा पाया जाने वाला है। It phagocytized and engulf bacteria, इसका काम क्या है, बैक्टीरिया खा जाता है, सेल की डेब्रीज खा जाएगा। It is important in inflammatory responses, तो ये कहीं ना कहीं इसके क्या हो गए, फंक्शन हो गए। फंक्शन एक, इस्नोफिल परसेंटेज पढ़ चुके हैं। Attack parasitic worm, it control inflammation and allergic reaction, ये फंक्शन टू आ गया इसका, ठीक है। बेसोफिल इतना परसेंटेज होता है, release histamine and heparin, important in allergic reaction, heparin is anticoagulant. बताया था ना मैंने, हमारा खून हमारी बॉडी में क्यों नहीं जमता है, क्वेश्चन आ सकता है। हमारी बॉडी में जो खून बह रहा है वो जमता क्यों नहीं है, क्योंकि एक एंटीकोगुलेंट हेपारिन हमारी बॉडी में लगातार फ्लो करता रहता है साथ साथ में, ठीक है ना। ये इसका फंक्शन आ गया यहां पर। Monocyte exit blood capillaries, diapedesis के थ्रू ब्लड कैपिलरी से बाहर आता है टू बिकम मैक्रोफेजेस, मैक्रोफेज में कन्वर्ट हो जाता है। तीन से आठ परसेंट डब्ल्यूबीसी का होता है। इसका मेन काम क्या है, phagocytic, defend against virus and bacteria, again function आ गया इसका। लिम्फोसाइट दो टाइप की होती है, बी और टी, और B lymphocyte produce antibody, T lymphocytes directly destroy virus invaded cells and cancer cell. ये डायरेक्टली इसको क्या करती हैं, खत्म कर देती हैं। और ये इसका क्या है, परसेंटेज है पच्चीस से पैंतीस परसेंट ऑफ डब्ल्यूबीसी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स और फंक्शन साथ साथ चला है, तुम लोग चाहो तो फंक्शन लिख करके ये पांच छह सात आठ पॉइंट इसके अलग से निकाल लेना, ठीक है ना। Both neutrophils and macrophages can kill bacteria, contain bactericidal agent and kill most bacteria. ठीक है, हमको पता ही कहीं ना कहीं फंक्शन में आ गया इसका। न्यूट्रोफिल और मैक्रोफेजेस दोनों को दोनों क्या करते हैं, बैक्टीरिया को किल करते हैं, मार देते हैं। क्यों? इनके अंदर एक बैक्टीरिया बैक्टीरिसाइडल एजेंट होता है। बैक्टीरिसाइडल मतलब जो बैक्टीरिया को किल करने वाला होता है। Some bacteria have protective coats, कई बार कुछ बैक्टीरिया के ऊपर प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, ठीक है, और other factor that prevent destruction, और वो क्या है, उसकी वजह से ये इसको मार नहीं पाते, डायरेक्ट नहीं मार पाएंगे, ठीक है। किलिंग रिजल्ट फ्रॉम ऑक्सीडाइजिंग, अब वो कैसे मारेंगे उसको, oxidising agent formed by enzymes in the membrane, उनके मेम्ब्रेन में, ठीक है, जो एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को फॉर्म करेंगे। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन कौन से होते हैं, include large quantities of super oxide. अब ये तुम्हारा क्वेश्चन आ सकता है कि ये लोग किस टाइप की ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्रिएट करते हैं, सुपर ऑक्साइड, हाइड्रोजन परऑक्साइड और हाइड्रोक्सिल आयन, ये बैक्टीरिया को किल कर देंगे। फिर all of which are lethal, lethal मतलब घातक, प्राण घातक होते हैं to most bacteria even in small quantity. छोटी क्वांटिटी में भी ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये बैक्टीरिया को किल कर देते हैं, मार देते हैं। ऑल्सो लाइसोसोम, <coughs> लाइसोसोमल एंजाइम्स, लाइसोसोम हमको सबको पता है, लाइसोसोम्स क्या होते हैं, जो अपने अंदर से खतरनाक एंजाइम्स निकालते हैं और आसपास की चीजों को खा पी के मार डालते हैं, ठीक है। Myeloperoxidase catalyse the reaction between H two O two and chloride ion. अब कह रहा है लाइसोसोमल एंजाइम जो होता है माइलोपेरोक्सीडेज, ये एक रिएक्शन करता है H two O two और क्लोराइड आयन के बीच में, और क्या बनाता है, हाइपोक्लोराइड बनाता है, विच इज एक्सीडिंगली बैक्टीरियासाइडल, जिसमें बहुत जबरदस्त तरीके से बैक्टीरियासाइडल होता है, बैक्टीरिया को किल करने की क्षमता होती है इस हाइपोक्लोराइड में। इस सब हमारी बॉडी के अंदर हो रहा है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अरे भाई जो चीज थोड़ी सी डिफिकल्ट लगे, टफ लगे, कि लग रहा है कि सर ऊपर से जा रहा है चीजों में, तो उसमें चीजों को थोड़ा सा स्किप कर सकते हो। स्किप मतलब टेस्ट में भले ना लिख लें, समझ तो लो। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वगैरह सब पढ़ चुके हो ना अब तो, ये तो हम लोग पढ़ा था उसमें क्या होते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, कहां पढ़े थे? फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में। तो ये ना कह लो कि ये क्या पढ़ रहे हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, हमारी बॉडी में भी बनते हैं जब बैक्टीरिया को किल करते हैं, ठीक है। Tissue macrophages in the skin and subcutaneous tissue are called histiocytes. कुछ मैक्रोफेजेस जो हमारे स्किन में और सबक्यूटेनियस टिश्यू में बनते हैं उनको हम हिस्टियोसाइट्स कहते हैं। कुछ मैक्रोफेजेस लिवर में पाए जाते हैं जिसको हम लोग कफर सेल्स कहते हैं। लिवर में भी तो प्रोटेक्शन चाहिए हमें। तो ये कुछ क्या थे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स थे, फंक्शंस थे डब्ल्यूबीसी के, जो तुम लोग क्या कर लेनी है, याद कर लेनी है। क्लियर है? नेक्स्ट आता है प्लेटलेट्स कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है ना। बनते कैसे हैं? फ्रेगमेंट्स ऑफ सेल्स होते हैं, round cells that lack nucleus, इनके पास भी न्यूक्लियस नहीं है, याद कर लो। एक और आ गया अपने पास। Half size of the RBC, RBC का आधा होता है। Life span around ten days, केवल दस दिन के लिए जिंदा रहते हैं। और इनकी एक नॉर्मल संख्या हमने पीछे देखी थी कितनी रहती है, <clears throat> लगभग पीछे हम लोगों ने पढ़ी थी डेढ़ लाख से लेकर के साढ़े तीन लाख पड़ी थी, है ना। तो डेढ़ लाख से लेकर चार लाख, साढ़े चार लाख ऐसी रहती है इसी बीच में, यही इसका रेशो है क्यूबिक पर मिलीमीटर। अब फंक्शन की बात कर लें तो ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन हाँ अब इसके ऊपर ही ना एक इसी प्लेटलेट्स के ऊपर, यानी कि प्लेटलेट्स का मेन काम क्या है, ब्लड को क्लॉट करना, इसके ऊपर अगला लेक्चर पूरा डिटेल में जाएगा, ठीक है। फिलहाल यहां पर हम इतना पढ़ लेते हैं। क्या रिलीज करता है? Serotonin which contract smooth muscles in the blood vessel, reducing the flow of blood and will begin the formation of blood clot. तो अल्टीमेटली क्या काम कर रहा है? ब्लड की क्लॉटिंग कर रहा है। क्या रिलीज करता है? ये वन मार्क्स क्वेश्चन बन सकता है। सीरोटोनिन नाम के केमिकल को रिलीज करता है जिससे कि मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, सिकुड़ती हैं, ठीक है, reducing the flow of blood, इससे ब्लड का फ्लो कम हो जाता है और फिर क्लॉट बनना स्टार्ट होता है, ठीक है। Stop bleeding from a damaged vessel called haemostasis, ये टर्म याद रखेंगे। ये जो मेन काम ही यही है, ब्लड जो कट गया है, फट गया है, वहां पे क्या करेंगे, इसको स्टॉप करने की कोशिश करेंगे। उस प्रोसेस का नाम क्या है? हीमोस्टेसिस। हीमोस्टेसिस और हीमोस्टेसिस, अच्छा एच ई है, ये एच ए ई है, एक ही बात है। Is a process which causes bleeding to stop. ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें ब्लीडिंग, जो हमारा खून बह रहा होता है वो रुक जाता है, ठीक है ना। मीनिंग टू, इसका मतलब क्या है, to keep blood within a damaged blood vessel. अगर कोई ब्लड वेसल डैमेज हो गई, मान लो ये ब्लड वेसल थी, अब ये किसी तरीके से डैमेज हो गई है, यहाँ टूट गई है, तो ब्लड यहाँ निकलना चालू हो जाएगा। इसका काम है कि इसको यहाँ रोक दे और ब्लड इसी के अंदर रहे, बस सिंपल सी कहानी है, ठीक है। The opposite of haemostasis is haemorrhage, यानी कि कहीं से ब्लड निकलता है, चोट निकलने को हम हैमरेज कहते हैं। कहीं से भी अगर ब्लड ब्लड वेसल से बाहर निकल रहा है तो उसको हम लोग सिंपली क्या बोलते हैं, हैमरेज बोल देते हैं। Three steps involved in haemostasis, vascular spasm, formation of platelet plug and blood coagulation clotting, जिसको कि हम लोग डिटेल में जानेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। इसकी डिटेलिंग कहां करेंगे, फिलहाल केवल फंक्शन की बात करें तो ये दो से तीन पॉइंट, तीसरा पॉइंट यहां दे सकते हैं, इसको तीन पॉइंट इसके फंक्शन में लिख देंगे। अदरवाइज इन तीनों पॉइंट की डिटेलिंग फिर हम लोग कब करेंगे, अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें मैकेनिज्म ऑफ ब्लड वेसल आएगा, सॉरी मैकेनिज्म ऑफ, मैकेनिज्म ऑफ क्या आएगा, ब्लड क्लॉटिंग आएगा। क्लियर है बातें? और ये अपना Mind Nurture ऐप तो इजी था कैरेक्टरिस्टिक्स, कहीं ना कहीं जिसने पहला लेक्चर अच्छे से पढ़ लिया है उसको ये वाला लेक्चर पढ़ने में अच्छा लगा होगा, मजा आया होगा, आसान लगा होगा, कुछ बातें याद करने वाली है। उसके बाद भी कोई चीज अगर प्रॉब्लम लगती है तो कमेंट कर सकते हैं मेरे को, डाउट्स पूछ सकते हैं, ठीक है ना। नंबर मेरा दे रखा है, ठीक, पढ़ना है ना, गुड, पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.